नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? साथियों, मैं कुणाल प्रताप सिंह आज आप सभी को इस पर्टिकुलर लेक्चर में स्वागत करता हूँ। साथियों, हम सभी जानते हैं कि 14 मई को Uttar Pradesh public service commission ने अपने exam को जो है लेने का ये एक प्लान किया है। साथियों, उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट यानी सी सेट की हम लोगों ने बैच शुरुआत करने की एक छोटी सी प्रयास की है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी। साथियों, इसमें हम हाई क्वालिटी की सारी आपको मटेरियल्स देंगे, पूरा आपका one to one doubt session आपको मिलेगा, सारा मेंटरशिप आपको मिलेगा। लेकिन उससे पहले मैं कुछ बातें आपके सामने रखना चाह रहा था। साथियों, ये हमारे हैं चीफ मेंटर हमारे डियर chandramani sir, जिनके एक छत्र छाया में इस बैच की शुरुआत की जा रही है। आप सभी तो जानते होंगे chandramani sir को। उनको पढ़ाने का जो उनका तरीका है, जो समझाने का तरीका है, अपने आप में बड़ा यूनिक है। साथियों, उन्हीं के छत्र छाया में हमारी जो टीम है वो सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट को जो है इससे संबंधित बैच को लाने जा रही है। साथियों, हम यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैं हूँ कुणाल sir, ठीक है। मैं आपका कॉम्प्रिहेंशन लूँगा, interpersonal skill, communication skill, decision making and problem solving. ये इंग्लिश में, चूँकि मैं ये बैच इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों के लिए सेपरेट है, तो मैं दोनों में लूँगा, है ना, मैं दोनों में लूँगा, है ना, हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों ये टॉपिक्स में पढ़ाऊँगा। जैसे हिंदी में इसको कॉम्प्रिहेंशन विस्तारीकरण कहा जाता है मेरे प्यारे साथी, अंतर्व्यक्तिगत क्षमता और निर्णय क्षमता एवं समस्या समाधान, ये दोनों मैं हिंदी इंग्लिश में पढ़ाऊँगा मेरे प्यारे साथी। इसके बाद हम आते हैं चिरंजीवी sir पर। चिरंजीवी sir के बारे में कौन नहीं जानता है। एक अच्छा खासा इनके पास मैथ की एक कहीं ना कहीं बहुत ही स्ट्रांग इनके पास नॉलेज है। इन्होंने अभी रिसेंटली बहुत सारे एग्जामिनेशंस में इनकी क्वेश्चंस भी टकराई हैं। साथियों, इनके अंदर प्रारंभिक गणित हाई स्कूल स्तर तक अंकगणित, बीजगणित, रेखागणित व सांख्यिकी, तार्किक तर्क और विश्लेषणात्मक जो क्षमता है, सामान्य बौद्धिक योग्यता, साथियों ये हिंदी में पढ़ाने वाले हैं आपको। यानी कहने का सही हुआ कि रीजनिंग मैथ ये आपको हिंदी में पढ़ाएँगे चिरंजीवी sir. अगर यही चीज आप अगर कोई इंग्लिश मीडियम का बच्चा है उसको राजवीर sir पढ़ाएँगे। राजवीर sir इंग्लिश में पढ़ाएँगे मैथ, यानी elementary mathematics up to class ten level, arithmetic, algebra, geometry, statistics, logical reasoning and analytical ability, general mental ability. साथियों, मैं इनको बता दूँ कि upsc में ऑल इंडिया रैंक 132 है इनका। साथ ही साथ इस साल इनको सीएपीएफ में इंटरव्यू भी देना है। इनके पास मैथ की अपनी अच्छी पकड़ है, है ना। ये एक बहुत बड़े इंस्टीट्यूशन बिट्स पिलानी, वहाँ से इन्होंने अपनी बीटेक की है। साथियों, इसके बाद हम लोग आते हैं, है ना, अपने ईशान sir पे। ईशान sir आपको हिंदी में पढ़ाएँगे। अंग-, सामान्य अंग्रेजी जो है, सामान्य अंग्रेजी तो आप सभी जानते हैं इंग्लिश में ही होगा, उसके लिए हिंदी कहाँ से होगा। तो कहने का से हुआ कि आपको ईशान sir हिंदी पढ़ाएँगे और पूजा मैम आपको इंग्लिश पढ़ाएँगे, क्योंकि हम सभी जानते हैं साथ कि सीसेट में जो है आपका कौन कौन एरिया आता है आप सभी जानते हैं। सीसेट में वो सारा syllabus में यहाँ पे आप देखिए दिया हुआ है। तो सीसेट की सारी एरियाज के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से हमारे सब एक्सपर्ट्स की टीम लगी है, यानी जो जिस एरिया में एक्सपर्ट है वही चीज उसको पढ़ाएगा, ठीक है ना। तो चिरंजीवी sir आपको मैथ और इसके बाद आपको रीजनिंग, ठीक है ना, जनरल मेंटल एबिलिटी या जो भी कह लीजिए, वो हिंदी में पढ़ाएँगे। सेम चीज राजवीर sir पढ़ाएँगे लेकिन इंग्लिश में पढ़ाएँगे। ईशान sir ऑलरेडी इनके पास बहुत अच्छा प्रीलिम्स का नॉलेज है, है ना, सीसेट का ज्ञान है, है ना, तो ये भी इनका भी बीटेक है, तो ये भी आपको जो है पढ़ाएँगे, लेकिन ये आपको हिंदी में पढ़ाएँगे, यानी हिंदी का जो syllabus है सीसेट उसको ईशान sir कवर करेंगे। इंग्लिश की जो syllabus है पूजा मैम कवर करेंगी, ठीक है। तो इनके पास भी अच्छा खासा अनुभव है exam का, कई बार तो बहुत सारे exam के इंटरव्यू में pcs के exam में पहुँच चुकी हैं, है ना। इनका एसआई का जॉब लगा था, ये एसआई का जॉब छोड़ चुकी हैं, ये अब UPPSC bpsc की तैयारी को लेकर। तो हालाँकि इनके पास एक बहुत सारा अनुभव है। यहाँ पे जितने भी टीचर्स दिख रहे हैं ये अनुभवी, चार से पाँच सालों का अनुभव है, है ना, चाहे वो पूजा मैम हो गई, चिरंजीवी sir के पास ज्यादा है। तो ये सारी हमारी टीम है जो एक पूरी तरीके से जोरदार तरीके से आपकी जो है सक्सेस में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। इस कोर्स में हम क्या क्या आपको देने वाले हैं। पहले तो हिंदी और इंग्लिश का एक सेपरेट बैच चलेगा, है ना, हिंदी और इंग्लिश का सेपरेट बैच चलेगा। और हमारी जो इंस्टीट्यूशन है पूरे इंडिया में उत्तर प्रदेश का सबसे जो सीसेट का जो बेस्ट क्वालिटी का जो आपको मटेरियल है, जो आपका डाउट सेशन है, जो क्लास है, वो प्रोवाइड करने के लिए हम लोग प्रतिबद्ध हैं, ठीक है ना। ये हम लोग गारंटी करते हैं, चैलेंज कर रहे हैं। साथ ही साथ साथियों आपको जो है one to one doubt session मिलेगा, यानी अगर आपको मान लीजिए अगर प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, है ना, सीसेट से रिलेटेड या जो है टॉपिक से रिलेटेड, तो आप एक्सपर्ट से डायरेक्टली पूछ सकते हैं, ठीक है ना। दूसरा कि उनसे आप बात कर सकते हैं फोन पे, है ना, हमारे एक्सपर्ट से, अपने टीचर से फोन पे बात कर सकते हैं। साथ ही साथ साथियों इसमें एक चीज और हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, वो ये है कि आपको यहाँ पे वन टू वन मेंटरशिप मिलेगा। आप मेरे से भी बात कर सकते हैं, chandramani sir से भी बात कर सकते हैं, सारे टीचर से। साथ ही साथ आपको जो है आपका जो मैथ है या जो भी आपका एरिया है सीसेट का, उसको टोटल मिला जुला के सिक्स थाउजेंड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम आपकी करवाने वाले हैं, ठीक है ना। बहुत ही बेसिक लेवल से, मतलब समझिए कि जीरो से, जो हम ये मान के चलेंगे आपको कुछ नहीं आता है, जीरो से आपको जो है सीसेट सिखाया जाएगा और दो से तीन महीने में, दो से अढ़ाई महीना में कहूं, आपको स्ट्रांग कर दिया गया, कर दिया जाएगा। इसका शेड्यूल अपलोडेड है साइट पे, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथ ही ये जो दिख रहा है आपको, जीरो से हम बेसिक से पूरी कोर्स को शुरू करने वाले हैं, है ना। टोटल ट्वेंटी test series आपको मिलेगा, ठीक है ना, ट्वेंटी test series, साथ ही साथ इसका जो है आपको एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाया जाएगा और आपको पीवाईक्यू एक्सप्लेनेशन यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करके भी आपको दिया जाएगा।
आपका एक कम्युनिटी ग्रुप डेवलप किया जाएगा जहाँ से आप टीचर से टेलीग्राम पे या व्हाट्सएप पे आप मैसेज कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन है उनको भेज सकते हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं। यानी सीसेट की हॉलिस्टिक प्रिपरेशन का एक मात्र वन स्टॉप सॉल्यूशन है हमारा CIA, है ना, यूपीपीसीएस हो या upsc, क्योंकि हमारे पास जो टीम है वो बेहतरीन टीम लगी है, अपने अपने फील्ड के खिलाड़ी हैं सब, जितने भी अभी मैंने टीम मेंबर्स को दिखाया आपको, ठीक है। तो साथियों ये चीज आपको फैसिलिटीज मिल रही है। साथ ही साथ मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएगा, है ना, रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा, ठीक है। आप साथ ही साथ अपनी सो अपनी प्रॉब्लम है, जैसे कोई मैथ में कमजोर होता है, कोई मान लीजिए कि कोई पर्टिकुलर एरिया में है, तो अगर मान लीजिए कि जैसे क्लास तो चलेगी, है ना, आपको एक्स्ट्रा क्लास भी प्रोवाइड किया जाए अगर आप बहुत ज्यादा कमजोर हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको डाउट क्लास प्रोवाइड किया जाएगा, और ये लगातार डेली बेसिस पे एक्स्ट्रा क्लास, अगर आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो अगर इससे ही अगर आपको कंफ्यूजन क्लियर हो गया, जैसे होता है ना कभी कभी कि sir मैं थोड़ा ज्यादा वीक हूँ sir, तो आपके लिए एक्स्ट्रा क्लास लगाया जाएगा, आप समझ रहे हैं बात, ठीक है। आपको मान लीजिए कहीं कोई ज्यादा डाउट आ रहा है तो आपके लिए डाउट क्लास लगाया जाएगा, वही टीचर्स लेंगे मेरे प्यारे साथ। तो ये फैसिलिटी हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको सीसेट का नोट्स आपको दे दिया जाएगा हिंदी और इंग्लिश में, है ना। फॉर्मूला का आपको जो है प्रोवाइड किया जाएगा, फॉर्मूला का जो है तीन चार पेज का कुछ नोट्स है, साथ ही साथ तीन चार पेज बहुत ज्यादा हो गया, दो पेज का है और प्लस है। एक चीज और आपको मिलेगा, वो क्या है, ट्रिक्स है, एलिमिनेशन टेक्निक और ट्रिक्स या जो टिप्स है या एलिमिनेशन टेक्निक है उसकी एक दो पेज के नोट मिलेगी, क्योंकि सीसेट में आपको ट्रिक्स से भी बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। साथियों इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो सीसेट का पेपर है आपको 200 मार्क्स का होता है, 14 मई को इसका exam होगा, 14 मई को साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह होगा जीएस वन, और इसके बाद होगा, इसकी भी बैचेस हमारी शुरू हो चुकी है हमारे CIA में, chandramani IAS academy में, दो तीस से लेकर चार तीस के बीच में साथियों आपका सीसेट का exam होता है मेरे प्यारे साथियों। साथियों मैं आपको बता दूँ कि जैसा कि हम जानते हैं कि जीएस वन में 150 क्वेश्चन आता है और ये 200 नंबर का होता है। सीसेट में मेरे प्यारे साथियों 100 क्वेश्चन होता है 200 नंबर का, यानी हर एक क्वेश्चन दो नंबर का। तो साथियों ये पूरा चीज है। मैं आपको बता दूँ आपके फायदे के लिए कि साथियों इसमें क्या क्या syllabus है, पहले तो समझिए, ठीक है ना। ये कंप्रीहेंशन आपको दिख रहा होगा, वन सेकंड रुक जाइएगा मेरे प्यारे साथी। देखिए मित्रों ये कॉम्प्रिहेंशन है, ये जो मैं लेने वाला हूँ, जैसे आप विस्तारीकरण कह सकते हैं। Interpersonal skill including communication skill ये मैं लेने वाला हूँ, अंतर्व्यक्तिक क्षमता जिसमें संप्रेषण कौशल भी समाहित होगा।
Logical reasoning and analytical ability English में राजवीर sir लेंगे, तार्किक विश्लेषण योग्यता ये चिरंजीवी sir लेंगे। Decision making and problem solving ये मैं लूँगा, है ना, जिसे आप निर्णय क्षमता या समस्या समाधान कह सकते हैं, मैं आपको पढ़ाऊं। जनरल मेंटल एबिलिटी इंग्लिश में राजवीर sir लेंगे, सामान्य बौद्धिक योग्यता हिंदी में कहीं ना कहीं आपको जो है ये सॉरी हिंदी में चिरंजीवी sir लेंगे। मैथमेटिक्स जो है एलिमेंट्री मैथमेटिक्स ये आपके राजवीर sir लेंगे, प्रारंभिक गणित हाई स्कूल स्तर तक ये चिरंजीवी sir लेंगे। और आपका जो इंग्लिश है है ना, वो पूजा मैम लेंगी और हिंदी आपके जो है ईशान लेंगे। साथियों, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, आप विश्वास करें, हमारे पास जो टीचर्स है ना, ये आपको इतना ज्यादा फैमिलियर लगेंगे ना, इतना इजी लैंग्वेज में आपको समझाएँगे, इतना इजी तरीके से बताएँगे कि आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि यार मेरा प्रैक्टिस कैसे होगा, आपसे क्वेश्चन भी सॉल्व होने लगेंगे। कहने का ऐसे कब हुआ, हम कब माने कि हमारी तैयारी अच्छी चल रही है, जब आपसे प्रश्न सॉल्व हो रहे हो तो आपको ये प्रश्न सॉल्व करवाएँगे। साथ ही साथ हम लोग ऑल जो इंडिया से जो भी, मतलब चूँकि हम सभी जानते हैं कि यूपी में एक तरीके से ऑल इंडिया exam ही है, क्योंकि सभी स्टेट से लोग लगभग दे ही देते हैं जिनको हिंदी का ज्ञान है स्पेशल, यूपी से जो अपने आप को रिलेट कर पाते हैं। तो एक जितने भी ऑल इंडिया ही कह सकते हैं इसको, या फिर ऑल यूपी, हम लोग एक रैंकिंग लेंगे, यानी टेस्ट लेंगे जिसमें आपका रैंकिंग डिसाइड किया जाए, ठीक है। तो ये भी है आपको, मतलब ये है कि आपका 100 प्लस मार्क्स सीसेट में आपको जो है लाने की गारंटी हमारे इंस्टीट्यूट दिला रही है, हमारे टीचर्स दिला रहे हैं आप। हालाँकि 100 आपको मतलब 33% मार्क्स ही लाना है, लेकिन फिर भी हमारे टीचर्स 100 प्लस लाने की गारंटी दे रहे हैं, आप समझ रहे हो बात। और याद रखना, जब तक सीसेट क्वालिफाई नहीं करोगे, जीएस वन आपका कॉपी चेक नहीं होगा प्रीलिम्स में, और जब जीएस वन ही चेक नहीं होगा तो फिर क्वालिफाई कैसे करोगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है पहले सीसेट क्वालिफाई करना है, क्योंकि हम सभी देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से सीसेट में डिफिकल्ट क्वेश्चन आने की वजह से, ट्रिकी हो, होने की वजह से सीसेट की महत्वता बढ़ गई है मेरे प्यारे साथियों। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने, हम एक भी टीचर से हम क्लास ले सकते हैं, मैं खुद पढ़ा सकता था, लेकिन हमने इतनी सारी टीम किसके लिए बनाई प्यारे साथियों, आपके लिए बनाई है, ठीक है। तो आप इसका फायदा उठाएँ, आगे आइए। मैथ में अरिथमेटिक पढ़ाया जाएगा आपको, जिसमें एलसीएम एचसीएफ होगा, एवरेज रेशियो एंड प्रोपोर्शन, है ना, जिसे आप, आप कह सकते हैं अनुपात समानुपात, प्रॉफिट लॉस प्रतिशत, है ना, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट जैसा लाभ हानि ब्याज साधारण चक्रवृद्धि कहते हैं आप, वर्क इन टाइम काम इन समय, है ना, चाल समय और दूरी, स्पीड टाइम और डिस्टेंस, अलजेब्रा आपको पढ़ाया जाएगा, बीजगणित जिसे कहते हैं, रेखा गणित ज्योमेट्री पढ़ाया जाएगा, स्टैटिस्टिक्स आपको पढ़ाया जाएगा जिसे आप सांख्यिकी हिंदी में कहते हैं। इंग्लिश की अगर हम बात करें, जो पूजा मैम आपकी लेने वाली, हालाँकि ये जो मैथ है आपका इंग्लिश में राजवीर sir लेंगे, हिंदी में आपके चिरंजीवी sir लेंगे। ये जो आपको यहाँ दिख रहा है इंग्लिश, है ना, ये जो पूरी इंग्लिश है मेरे प्यारे साथियों, ये आपकी पूजा मैम लेंगे, हिंदी आपके ईशान sir लेंगे। प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, इसके बाद यहाँ पे ये चीज तो मैंने बता दिया। साथियों एक चीज मैं बताना चाह रहा था, सीसेट में अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो कह रहा है कि मिनिमम आपको 33% लाना होगा।
तो कहने का आशय ये हुआ कि छियासठ नंबर से अगर ज्यादा, खाली मिनिमम छियासठ नंबर अगर हम सीसेट में ला देते हैं तो इसका मतलब हम सीसेट में क्वालिफाइड हैं ऑफकोर्स। तो छियासठ नंबर ही आपको लाना है। और लिखा है it is mandatory for the candidates to appear in both the papers of preliminary examination for the purpose of evaluation. आपको दोनों पेपर का exam देना होगा। कुछ बच्चे ऐसे वजह होते हैं कि पहला पेपर दे दिया और भाग गए। So therefore a candidate will be disqualified in case he does not appear in both in papers. तो आपको दोनों पेपर में अपीयर होना होगा। प्रीलिम्स का exam देते समय प्रीलिम्स के बीच में बात नहीं करना है आपको प्यारे साथ। The merit of the candidate will be determined on the basis of marks obtained in the paper one of the preliminary examination. CSAT जब तक क्वालिफाई नहीं करेंगे आपका जीएस वन चेक नहीं होगा, यानी पेपर वन चेक नहीं होगा। और पेपर वन चेक होगा तो इसके अनुसार आपको जो है, आ, जो है अगर आप कट ऑफ क्लियर कर लेते हैं तो आपको क्वालिफाइड माना जाएगा। साथियों मैं आपको बता रहा हूं, आप में से बहुत सारे बच्चे bpsc की गलत हरकत की वजह से परेशान है। bpsc ने हाल के दिनों में जो किया है, उदास ना हो साथियों। आपको मैं बताऊं, कहे ऐसा ना हो कि छह महीने बाद सात महीने बाद आपको लगे जब पीछे मुड़ के देखे कि यार मैंने किया क्या। आपको उससे मतलब नहीं है, आपके लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स है उससे कोई मतलब नहीं है, उस प्रॉब्लम्स को कैसे डील कर रहे हैं आप ये डिसाइड करेगा कि आप exam क्वालिफाई करते हैं कि नहीं। सो, एक अधिकारी बनने से पहले अधिकारी जैसा माइंडसेट रखे मेरे प्यारे साथियों। और मैंने खुद दो बार यूपीपीसीएस निकाला हुआ है तो मुझे मालूम है कि किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। साथियों UPSC के आप सीसेट का मैं आपको अपना जो है मार्कशीट दिखाऊंगा। मैं उसमें दिखाऊंगा कि चार बार टोटल मैंने पांच बार बेसिकली mains अपीयर हुआ, चार बार इंटरव्यू हुआ। मैं आपको उसमें दिखाऊंगा मेरे प्यारे साथी कि उसमें कितना मेरा स्कोर आया था, कितना मेरा स्कोर आया था। हंड्रेड प्लस सारे सीसेट के मार्क्स में मिला है। तो ये मैं आपको दिखाऊंगा, मैं इस पे एक वीडियो बनाने वाला हूं। साथियों उम्मीद है आज का क्लास आपको पसंद आया होगा। प्रचंड है, आरंभ है, उसके साथ मैं ये करना चाहूंगा। और साथियों एक चीज याद रखिएगा कि हमेशा मैं बोलता हूं कि कभी भी उदास होना नहीं है, उदास होना नहीं है। उदास अगर रहेंगे तो फिर आपका बहुत सारा ऐसे ही मतलब ऑलरेडी आप बहुत ज्यादा टेंशन में होकर तैयारी कर रहे हैं, तो इसको लेकर आपको थोड़ा सा उदास नहीं होना, थोड़ा अपने आप पे विश्वास रखिए। साथियों कहते हैं ना, जो मंजिल को पाने की चाहत रखते हैं ना साथियों, वो समुद्र पर भी पत्थरों के पुल बना देते हैं। साथियों पंख खोल उड़ान भर, ताले लगा दे विरोधियों की जुबान पर, जीत खेल के मैदान पर मेरे प्यारे साथियों। और, और एक तिल का पहरा भी जरूरी है लबों के आसपास, डर है कहीं तेरी मुस्कुराहट को कोई नजर न लगा दे। तो हम लोग बेसिकली ये मुस्कुराहट पे नजर न लगा दे, ये जो शायरी है मेरे प्यारे साथियों, ये आपके एग्जामिनेशन को लेकर हम लोग कह सकते हैं कि मुस्कुराहट यानी आपके सपने को कोई नजर न लगा दे, इस तरीके से हम लोग इसको देख सकते हैं। साथियों इन्हीं सभी महत्वपूर्ण बातों के साथ मैं आपसे आज्ञा या विदा लेना चाहूंगा। उम्मीद है आपको मेरी क्लास पसंद आई होगी। धन्यवाद साथियों।